तो इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक बात बता देता हूँ कि इस वीडियो को आपको पूरा देखना है, एक भी स्टेप मिक्स मत मिस नहीं करना है। वीडियो थोड़ा लंबा होगा क्योंकि मैं आपको सारे चीज़ें इसको डिटेल में बताऊंगा कि कैसे क्या और क्यों करना है। और वीडियो को आपको अगर आप थोड़ा सा भी मिस करते हैं तो आप बहुत सारे ऐसे सेटिंग्स होते हैं जिनको नहीं जान पाइएगा, और ये सब करने के बावजूद भी वो आ, मतलब गलत चीज़ों की ओर जाते रहेंगे और वो खुद पे कंट्रोल नहीं रख पाएंगे और अपना आदत को बिगाड़ते रहेंगे। तो वीडियो को स्किप नहीं करना है और पूरा देखना है, एक एक सेकेंड भी आपको स्किप नहीं करना और समझना है, देखना है और फिर अप्लाई करना है। <clears throat> बच्चों को मोबाइल का एडिक्शन हो गया है और ऑनलाइन वर्ल्ड में कभी कभी ऐसा होता है कि बहुत गलत गलत वीडियो भी यूट्यूब वगैरह में चलने लगते हैं, या फिर <clears throat> वो वेबसाइट में जाके इधर उधर कुछ गलत सर्च कर लेते हैं जिसके कारण गलत गलत चीज़ें भी आने लगती हैं। तो <clears throat> बेसिकली इस वीडियो का मोटिव यही है कि बच्चों का आदत हम लोग कैसे सुधार सकते हैं डिजिटल वर्ल्ड में, जो कि उनको अभी बच्चों को बहुत ज़्यादा एडिक्शन लग गया है। आ, वो जो ऐप यूज करते रहते हैं उसको यूज ही करते रह जाते हैं और उनका धीरे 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 वो इतना चिड़चिड़ापन पड़ जाता है कि अगर आप उनसे मोबाइल लूट लेंगे तो वो आपको मारने लगेंगे, मोबाइल फेंक देंगे। तो इन चीज़ों को आप कैसे कंट्रोल कर सकते हैं मोबाइल के ज़रिए, ये चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में। तो इसके लिए आपको दो ऐप की ज़रूरत होगी जो आपको मैं बताऊंगा कैसे कैसे करना है। तो फिलहाल मैं अपने दोनों मोबाइल को अपने कंप्यूटर स्क्रीन में ले आता हूं और आपको स्टेप बाय स्टेप समझाता हूं कि आप कैसे बच्चों का आदत सुधारते हैं। यहाँ तो बच्चों का ही बात नहीं, आप बड़ों का भी आदत सुधार सकते हैं। जो बच्चे बाहर पढ़ने गए हैं और रात रात भर मोबाइल में लगे रहते हैं, या तो वीडियो देख रहे हैं या चैटिंग कर रहे हैं किसी से, इन सब चीज़ों को आप कैसे रोक सकते हैं, घर बैठे उनके मोबाइल को कैसे अपने कंट्रोल में रख सकते हैं, उस चीज़ को मैं इसमें बताने वाला हूँ, ताकि उनका हर चीज़ का हैबिट सही रहे और वो जो करना चाहते हैं वो कर पाएँ। क्योंकि मोबाइल के एडिक्शन के कारण जो मेन काम होता है, जो मेन मोटिव होता है, वो भूल कर वो दूसरे डायरेक्शन में बढ़ जाते हैं, जिसके कारण उनका जो मेन मोटिव है वो छूट जाता है। तो चलिए इस वीडियो में वही मैं बताने वाला हूँ कि कैसे इन चीज़ों का आप रोक सकते हैं। उसके लिए मैं ले चलता हूँ आपको अपने दोनों मोबाइल स्क्रीन में जिनसे आपको ये चीज़ करना है। तो मैं दोनों मोबाइल में ले चलता हूँ आपको, देख लीजिए यही दोनों मेरा मोबाइल है जो अभी आपको कंप्यूटर स्क्रीन में चल रहे हैं। तो जो मेरा लेफ्ट साइड में है वो मेरा पेरेंट डिवाइस रहेगा, जो राइट साइड में वो बच्चे का डिवाइस रहेगा जिसको हमको कंट्रोल करना है। तो जिसमें आपको मतलब बच्चे को कंट्रोल करना है उसमें फ़िलहाल कोई ऐप नहीं डालना पड़ता, वो ऐप ऑटोमेटिकली इंस्टॉल हो जाता है। लेकिन जो पेरेंट्स ऐप है, पेरेंट्स का जो डिवाइस रहेगा उनमें आपको एक ऐप डालना है, जैसे कि मैं प्ले स्टोर में दिखा रहा हूँ, लिंक डिवाइस family link लिख के सर्च करना है। ऐसे तो प्ले स्टोर में बहुत सारे ऐप हैं, लेकिन हम लोग गरीब हैं और गरीब के लिए फ्री वाला चीज़ सही होता है। तो ये फ्री का चीज़ है जिसमें किसी भी तरह का कॉस्ट नहीं लगता है और ये फ्री ऑफ कॉस्ट है गूगल की तरफ से। और अभी बहुत सारे पेड पेड ऐप है, देख सकते हैं आप कितने सारे पेड ऐप हैं जिनमें आप पैसे दे के कर सकते हैं। तो हम लोग फ्री वाले में ट्राई करते हैं, पैसा क्यों खर्चा करना। तो ये हो गया, इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है और इसको ओपन करके और आपका फिंगरप्रिंट हो डाल के उसके बाद आपको यहाँ पे जो आपका आईडी हो उसको आपको सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे पेरेंट सेलेक्ट कर लेना है। ये हो गया आपका फर्स्ट डिवाइस में काम ख़त्म। इसमें एक आपने पेरेंट्स वाला सेलेक्ट कर लिया, अब आपका हो गया काम ख़त्म। अब आ जाते हैं अपने दूसरे फ़ोन में। दूसरे फ़ोन में आपको क्या करना है, उसके सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको डिजिटल वेलबींग, ये जो ऑप्शन दिख रहा है जहाँ पे अपना मैं फिंगर रखा हूँ, यहाँ पे डिजिटल वेलबींग पेरेंट्स कंट्रोल, इसमें आपको जाना है। उसके बाद आपको नीचे की ओर जाना है और आप यहाँ देख सकते हैं पेरेंट कंट्रोल, नीचे में दिया setup parent setup parent control, okay, इसमें आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट करना है। उसके बाद यहाँ पूछेगा कि इस डिवाइस को कौन यूज करने जा रहा है, तो यहाँ पे आपको चिल्ड एंड टीनेजर सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद आपको जिस भी अकाउंट को यहाँ पे मतलब कंट्रोल करना है उसको आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे कंटिन्यू दबाना है। जैसे आप कंटिन्यू कहेंगे तो इसमें जो अदर अकाउंट है वो ऑटोमेटिकली रिमूव हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको पेरेंट्स का आईडी डालना है, जो भी मैं अभी दूसरे मोबाइल में आपको दिखाया था। इसमें चलिए मैं आईडी देख लेता हूँ यहाँ पे। तो मेरे को के के आर ए जे तीस चौरानवे, हाँ यही है। बस आपको ये बेसिकली आगे का यूज़र आईडी होता है, at the rate Gmail dot com डालने की ज़रूरत नहीं रहती है, बस इतना डाल के आपको नेक्स्ट करना है। उसके बाद ये आपको पासवर्ड मांगेगा, तो यहाँ पे आपका जो भी पासवर्ड रहे उसको आपको यहाँ पे डाल देना है। अब ये पासवर्ड को चेक करेगा। उसके बाद आपको नेक्स्ट क्लिक करना है। यहाँ पे आप जिसको कंट्रोल कर रहे हैं अब यहाँ पे उसका भी पासवर्ड मांगेगा, तो मैं उसका भी पासवर्ड यहाँ पे डाल देता हूँ। अब यहाँ पे अलाउ क्लिक करना है। बस कुछ सेकेंड लगते हैं अकाउंट को एक दूसरे से क्लिक करने में। और ये जो दूसरा डिवाइस है इसमें फिर से आपको जो पेरेंट वाला आईडी है उसमें चले जाना है और यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है, कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। और उसके बाद यहाँ पूछ रहा है कि आपके बच्चे के पास अकाउंट है, तो आपको येस में क्लिक करना है, क्योंकि मेरे पास है नहीं है तो आपको यहाँ पे से क्रिएट करने का ऑप्शन देगा और वहाँ यहाँ पे आपको वेट करना है। अब अभी देखिए यहाँ पे अकाउंट लिंक हो चुका है चिल्ड्रन वाला डिवाइस में। उसके बाद आपको नेक्स्ट करना है। उसके बाद कुछ देर का आपको वेट करना है। उसके बाद जो जो ऐप यहाँ पे आप कंट्रोल करना चाहते हैं उस सब में टिक करना है। जो इनके सिस्टम के ऐप होते हैं उनमें ये ऑप्शन नहीं रहता है, तो जितने भी आप करना चाहते हैं उसको टिक करके नेक्स्ट करना है। उसके बाद फिर से आपको नेक्स्ट करना है। फिर देखिए यहाँ पे आपको ऑटोमेटिकली इंस्टॉल आ गया, तो इसमें आपको family link इंस्टॉल कर देना है। उसके बाद नेक्स्ट करना है। उसके बाद रिव्यू कंट्रोल मारना है। उसके बाद देख सकते हैं ये कम्प्लीटली सेटअप हो चुका है। Family link मतलब इसमें ऑटोमेटिकली सारा जो सेटअप होता है हो जाता है फर्स्ट टाइम। उसके बाद की चीज़ों को आपको खुद से करना रहता है। तो चलिए अब आपको मैं पेरेंट वाला डिवाइस में दिखाता हूँ कि आप इसमें क्या क्या कंट्रोल कर सकते हैं और कैसे कैसे मैं इसमें करते भी जाऊँगा। इसमें आपको डन मारना है, उसके बाद एक बार बैक होना है, उसके बाद येस करना है। अभी तक यहाँ पे अपडेट नहीं आया है तो थोड़ा सा और हम लोग बैक हो जाते हैं।
स्टार्ट मारते हैं, कंटिन्यू मारते हैं, येस करते हैं। अभी तक देख सकते हैं यहाँ पे अपडेट नहीं आया है, यहाँ तो कंट्रोल हो चुका है, फिर भी थोड़ा सा और बैक आते हैं हम लोग पूरा, और यहाँ फिर से आईडी को सेलेक्ट करते हैं। देख सकते हैं अब ये डिवाइस का नाम यहाँ पे दिख रहा है। अब यहाँ पे अगर मैं इसको लॉक करूँगा तो ये लॉक हो जाएगा और सारे ऐप को जिसको भी, जिस ऐप को भी मैं कंट्रोल करना चाहूँ यहाँ पे सारे आपको ऐप लिस्ट मिल जाएंगे। अब ये फर्स्ट टाइम हुआ। अब मान के चलिए आपको दूसरे फ़ोन का आपको मतलब आपका जो बच्चे का डिवाइस है आपको लोकेशन देखना है कि वो कहाँ कहाँ घूमता है, तो यहाँ पे आपको लोकेशन में आना और सेटअप डिवाइस में जाना है, टर्न ऑन दबाना है। आप जैसे इसमें टर्न ऑन दबाइएगा तो इसमें ऑटोमेटिकली है कि लोकेशन ऑन हो जाएगा और आपको लोकेशन दिखाने लगेगा। लोकेशन वाला सेटिंग हो गया, उसके बाद मैनेज सेटिंग में जाना है। ये कुछ बेसिक सेटिंग होते हैं जो आपको करने हैं। मान के चलिए उसको गेम खेलने का आदत है वो और हर टाइम नए ऐप्स, नए सारे नए सारे वो जो कार्टून वाले ऐप होते हैं या जो भी है वो ऐप इंस्टॉल करते रहता है, तो आपको यहाँ रिस्ट्रिक्शन लगाना है, अप्रूवल में जाना है और ऑल कंटेंट यहाँ पे करना है। उसके बाद यहाँ डिवाइस इसमें जाना है और इसमें आपको इसमें कर देना है। ये जब हो जाएगा तो इसमें है कि वो मतलब कोई भी ऐप इंस्टॉल करना चाहेगा तो आपको ये दूसरे फ़ोन में मतलब जिसमें भी सेटिंग अप कर रहे हैं इसी में आपको परमिशन मांगेगा जब वो इंस्टॉल करेगा। फिर आपको यहाँ पे बैक होना है। उसके बाद यहाँ पे कुछ रिस्ट्रिक्शन होते हैं जो बुक्स और फिल्म में लगा सकते हैं, तो ये दोनों चीज़ तो जल्दी कोई यूज नहीं करता, इसको रहने देते हैं। उसके बाद आपको यूट्यूब में जाना है। यूट्यूब के जाने के बाद ये रिस्ट्रिक्शन मोड ऑन करना है। अब देखिए यहाँ बोल रहा है कि आपको पहले यूट्यूब ओपन करना पड़ेगा, तो आ जाते हैं हम लोग इसके डिवाइस में यूट्यूब ओपन कर लेते हैं। थोड़ी सी वीडियो लंबी हो जाएगी क्योंकि मैं इसमें सारे चीज़ कवर करने की कोशिश कर रहा हूँ आपको। जनरल सेटिंग में जाना है आपको और यहाँ पे रिस्ट्रिक्शन मोड ऑन कर देना है। <clears throat> इसे तो ये सारे कंटेंट नहीं बट बहुत सारे ऐसे कंटेंट होते हैं जिसमें गलत चीज़ें रहते हैं जो बच्चों को नहीं देखना चाहिए, वो चीज़ें यहाँ से रिस्ट्रिक्ट हो जाएंगी। उसके बाद आपको क्रोम में आना है। क्रोम में चाहें तो उनके आप कौन से साइट वो खोल सकते हैं ये भी आप सेटअप कर सकते हैं अप्रूव साइट और ब्लॉक साइट में जाके, लेकिन यहाँ पे try to block explicit site में आपको क्लिक कर देना है, जिससे कि जो भी मतलब गलत वेबसाइट होते हैं जिसमें गलत कंटेंट होते हैं वो चीज़ उनके मोबाइल में खुलेगा ही नहीं। और एक चीज़ और, यहाँ पे ओनली अलाउ अप्रूव्ड साइट इसमें क्लिक कर दीजिएगा तो आप जो साइट को अप्रूव कीजिएगा वही साइट वहाँ पे अप्रूव होगा आपको। चलिए मैं दिखाता हूँ इसमें करके। चलिए इसमें तो कर दिए, अब आ जाते हैं हम लोग बैक और आ जाते हैं ये दूसरे डिवाइस में। इसका क्रोम खोलते हैं, यहाँ पे जाते हैं और यहाँ पे कुछ सर्च करते हैं, फेसबुक ही सर्च कर लेते हैं। देख सकते हैं आप यहाँ पे परमिशन मांग रहा है। जब यहाँ पे आप परमिशन आस्क फॉर परमिशन दबाइएगा तो आपका बैक हो जाना। अभी मेरा कॉल आ रहा है इसलिए मैं स्क्रीन नहीं दिखा रहा हूँ, एक मिनट का वेट करो, जैसे कॉल करता है उसके बाद मैं यहाँ पे आपको दिखाऊंगा। ये जो परमिशन अभी ऊपर में आ रहा होगा उसको अप्रूव करेंगे तो यहाँ पे फेसबुक खुल जाएगा। अभी फ़िलहाल खुल नहीं रहा है, वो कॉल कट होने दीजिए थोड़ा सा। हाँ देखिए यहाँ पे अप्रूव के लिए आ गया। अब इसको जैसे अप्रूव किए, अब यहाँ पे आपको रिफ्रेश करना है तो आप देख लीजिएगा फेसबुक खुल गया, खुल गया। अब फिर से यहाँ पे परमिशन मांगा, फिर से आपको मतलब ये कुछ भी खोलेगा अपना मोबाइल में तो आपको परमिशन देना पड़ेगा। लेकिन ये सेटिंग करने से ही सिर्फ वो कंट्रोल में नहीं आएगा, उसके लिए कुछ आपको और करना मैं जो बताता हूँ आपको। यहाँ फिर से आप अप्रूव कीजिएगा, अब फिर से देखिए ये रिफ्रेश करेगा, अब यहाँ पे फेसबुक खुल जाएगा। अभी मान के चलिए उसके मोबाइल में अगर कोई और ब्राउज़र हो तो वो खोल सकता है, सिर्फ ये आपका लागू क्रोम में होगा, तो उसको कैसे कीजिएगा। तो मान के चलिए आप क्रोम में यहाँ लगा दिए, उसके बाद आपको उसका यहाँ व्यू में जाना है, उसके बाद आपको यहाँ पे उसका ऐप लिस्ट में जाना है, यहाँ पे व्यू ऑल ऐप्स, और जितने भी अदर प्रकार के ब्राउज़र होंगे या जो चीज़ आप ब्लॉक करना चाहते हैं, मान के चलिए अभी जैसे मैं देख लेता हूँ इसमें, ओके थोड़ा सा देखिए एज, ये भी एक ब्राउज़र है, तो इसको जाके यहाँ पे आपको ब्लॉक कर देना है। ये है कि ये खुलेगा नहीं खुलेगा सिर्फ क्रोम, और क्रोम में तो आपने लॉक ऑलरेडी लगा के रखा है, तो वो गलत वेबसाइट या कुछ भी ऐसा चीज़ जो आप नहीं चाहते हैं वो देखे सर्च करे तो वो नहीं कर पाएगा। तो पहला हो गया। उसके बाद आप सारे ऐप में टाइमिंग लगा सकते हैं। जैसे मान के चलिए वो ज़्यादातर गेम खेलता है या यूट्यूब ही देखता है ज़्यादा, तो यूट्यूब में जाइए, सेट लिमिट मारिए, और मान के चलिए अभी इसको हम मिनिमम पाँच मिनट का लिमिट होता है तो लिमिट लगा दिए। अभी अगर इस मोबाइल में अगर पाँच मिनट का लिमिट ऊपर गया होगा तो जाहिर सी बात है वो लॉक हो जाएगा। थोड़ा सा वीडियो लंबा होगा क्योंकि मैं हर चीज़ को कवर करने की कोशिश कर रहा हूँ। अभी देखिए जीरो मिनट में, तो जैसे ही पाँच मिनट होगा ये बंद हो जाएगा, तो उतना देर तो हम लोग आपको बता नहीं सकते हैं, फिर भी मैं इसको ब्लॉक करके आपको यहाँ से दिखाता हूँ। जैसे ये यूट्यूब खोला हुआ है, अब यहाँ आप जाइए, अब ब्लॉक कीजिए, कुछ देर वेट करने के बाद जैसे ही अप्लाई लेगा इसमें यूट्यूब ऑटोमेटिकली ब्लॉक हो जाएगा। आप देख सकते हैं, या उसका ऐप लिस्ट से ही गायब हो जाएगा ये पूरा तरह से। अब हम लोग यूट्यूब चलते हैं, अभी तक अप्लाई नहीं लिया शायद इसलिए खुल जा रहा है। वो जैसे अप्लाई ले लेगा, थोड़ा नेट के स्पीड पर भी डिपेंड करता है ये। उसके बाद देखिए ये बच्चे के डिवाइस में आपको ये फैमिली कंट्रोल दिखेगा, जिसमें सारा चीज़ अपडेट होते रहेगा जो भी आप वहाँ पे लगाएंगे। ऐप एक्टिविटी अभी तक तो यूट्यूब नहीं बंद हुआ है, लेस देन ब्लॉक ऐप, यहाँ पे सारा डिटेल दिखता है कि आपने किस ऐप को ब्लॉक किया है। वो जैसे अपडेट हो जाएगा आप देखिएगा कि आ, ये यूट्यूब यहाँ से गायब हो जाएगा। अभी अपडेट लिया नहीं है, ये देखिए थोड़ा नेट स्लो है या फिर कुछ भी सर्वर में इसका धीरे है। चलिए ये सारे रिस्ट्रिक्शन तो लग गए हैं। अब देखते हैं यूट्यूब गायब हुआ है कि नहीं। नहीं, अभी भी नहीं गायब हुआ है। चलिए आपको कुछ और भी करके दिखाते हैं। ये जो यूट्यूब नहीं गायब हो रहा है तो आपको यहाँ पे गेम, ये वाला गेम, ये यहाँ पे देखिए अभी पूरा मतलब अभी फर्स्ट टाइम अकाउंट को लिंक किए हैं तो उतना अच्छा से काम नहीं कर रहा है, नहीं तो ये करते रहता है। अभी जैसे मैं इसको लॉक करके दिख, अभी इसमें मान के चलिए साउंड बजा के देखते हैं।
तो मैंने यहाँ वीडियो का साउंड पूरी तरह से साइलेंट कर दिया है ताकि कोई कॉपीराइट क्लेम ना आए। अभी तक साउंड मेरे मोबाइल में बज ही रहा है, उसको जैसे मैं बंद कर लेता हूँ उसके बाद फिर मैं इसे कंटिन्यू करता हूँ। अभी मैं ये रिकॉर्डिंग करके बोल रहा हूँ, बस अब ये कुछ देर में सारा चीज़ ठीक हो गया, अब साउंड बंद हो गया है। उसके लिए पावर बटन दबाना पड़ता है दो तीन बार, तब जाके साउंड बंद होता है।
तो साउंड बजने लगा था, अब मैंने साउंड को बंद कर दिया है क्योंकि उसमें कॉपीराइट क्लेम भी आ सकता है। तो साउंड को मैं ट्रिम कर दूंगा, एकदम एक सेकेंड के लिए भी छोड़ूंगा, ज़्यादा नहीं छोड़ूंगा उसको। तो इस तरह से आप इसमें बजा सकते हैं। अब यहाँ पे आप आ गया बेड टाइम, जैसे वो रात को बहुत ज़्यादा मोबाइल चलाता है तो उसके लिए आप स्क्रीन टाइमिंग सेट कर सकते हैं। स्क्रीन टाइम में जाके आप देख सकते हैं ये है डेली टाइमर जो आप दिन में लगा सकते हैं कि वो दिन में कितने घंटे मोबाइल चलाएगा। तो देखिए जनरली इसमें तीन घंटा का ऑटोमेटिकली सेट रहता है। तो आप यहाँ जिस जिस भी दिन में आपको लगाना है यहाँ लगा के और टाइम भी लगा सकते हैं कितना घंटा चलाएगा। उसके आगे बेड टाइम, बेड टाइम में आपको कितने से कितने बजे तक सोएगा। आपको अगर बेड टाइम आप अगर यहाँ पे लगा दिए ऑन करके इसको, तो नौ बजे के बाद उसका मोबाइल बंद हो जाएगा और जितने मिनट में आप जैसे नौ बजे से सात बजे तक रहेगा तो नौ बजे रात से सात बजे सुबह तक उसका मोबाइल लॉक रहेगा, वो कुछ भी चीज़ नहीं यूज पर कर पाएगा। और इसको ब्रेक करना बहुत ही नामुमकिन है क्योंकि ये मोबाइल के साथ इनबिल्ड है, तो इसको आ, क्या बोलते हैं <laughs> ब्रेक करना थोड़ा मुश्किल होता है। तो आप बेड टाइम उसके लगा के यहाँ पे सेव कर सकते हैं। उसके मोबाइल में ये जो ऐप है इसमें अपडेट होते रहेगा, यहाँ पे देख सकते हैं ये अपडेट होते रहेगा इसमें। अब देखिए यहाँ पे बेड टाइम, अभी कोई बेड टाइम नहीं है, ये शेड्यूल अभी तक नहीं दिखाया है, लेकिन वो कुछ देर में अपडेट हो जाएगा वहाँ पे। यही कि अभी फर्स्ट टाइम है तो थोड़ा उतना, हाँ देखिए यहाँ पे बेड टाइम लग गया और ये भी लग गया। आप यहाँ तीन आवर का डेली टाइम लगाएं, बेड टाइम भी हो गया। अब देखिए यूट्यूब भी गायब हो गया होगा, देख रहे हैं ना, अब यूट्यूब यहाँ गायब हो गया। अभी मैं यूट्यूब को यहाँ से अनब्लॉक करता हूँ, आप स्क्रीन को मेरा देखते रहिए। अभी जैसे यूट्यूब को अनब्लॉक करूँगा ये अभी ऑटोमेटिकली यूट्यूब का पॉपअप आएगा, देख सकते हैं आप यूट्यूब वापस आ गया। अभी मैं दिखा देता हूँ आपको कैसे ब्लॉक होता है चीज़ें। आ गया यूट्यूब, अब फिर से यूट्यूब को ब्लॉक करते हैं, कुछ देर के बाद यहाँ पे यूट्यूब गायब हो जाएगा। देखिए यूट्यूब गायब हो गया। आप, आप अपने आंखों से देख सकते हैं। मैं इसको अनब्लॉक कर रहा हूँ, वापस आएगा, वापस आ गया। उसके बाद देखिए यहाँ पे दिख रहा है। अब फिर से मैं इसको ब्लॉक करता हूँ। ये फर्स्ट टाइम नहीं हो रहा था क्योंकि वो सही से सिंक नहीं हुआ था। अभी देखिए एक एक बार में काम कर रहा है। अब सारा चीज़ एकदम अच्छे तरीके से काम करेगा। अभी जैसे पूरी तरीके से यहाँ पे सारा चीज़ का आया नहीं, देखिए ऐप टाइमिंग कुछ और चला है, यहाँ पे नहीं चल रहा है, तो मतलब यहाँ पे कुछ और दिखा रहा है। यहाँ जब आप देख सकते हैं तो यहाँ पे ऐप टाइमिंग कुछ और है, जैसे मैं दिखाता हूँ अभी इसका ऐप टाइमिंग। तो अभी फर्स्ट टाइम है तो पूरी पूरी तरीके से ये सिंक नहीं हुआ है, जिसके कारण ये हो रहा है। तो वो जैसे सिंक हो जाएगा उसके बाद आपका सारा चीज़ एकदम काम करने लगेगा अच्छे तरीके से। अभी ऐप एक्टिविटी में मैं दिखाता हूँ,
यहाँ पे देख सकते हैं फ्री फायर का टाइमिंग इसका अड़तीस मिनट का है, लेकिन यहाँ पे अभी चार मिनट ही सिर्फ दिखा रहा है क्योंकि ये पूरी तरीके से अपडेट नहीं हुआ, जिसके कारण ऐसा हो रहा है। और जैसे ये पूरा टाइमिंग मैच कर जाएगा, थोड़ा टाइम लगता है सिंक्रोनाइज होने में, हो जाएगा। उसके बाद आप सारा चीज़ जो भी चीज़ आप यहाँ से ब्लॉक कीजिएगा ब्लॉक हो जाएगा। सबसे पहले आप ऐप में भी टाइमिंग लगा सकते हैं। मान के चलिए वो व्हाट्सअप ज़्यादा देर किसी से बात करता है, चैटिंग करता है, तो यहाँ व्हाट्सअप में चाहिए सेट लिमिट चाहिए, और वो कितना घंटा एक दिन में चला सकता है उस चीज़ को सेट करके ओके दबा दीजिए। उसके मोबाइल में ऑटोमेटिकली ये लग जाएगा और वो ब्लॉक हो जाएगा। उसके बाद आधा घंटा जैसे वो चलाएगा वो ऐप ब्लॉक हो जाएगा, उसके बाद वो कुछ कर ही नहीं सकता। तो आपको जितने भी ऐप वो इंस्टॉल करेंगे आपको यहाँ दिखेंगे। और एक चीज़, वो साइट से अगर ऐप इंस्टॉल करता है तो आपको उसको यहाँ पे जाके ब्लॉक करना है। ये सारा सेटिंग आपको ऑफ रखना है ताकि वो बाहर से जैसे एपीके डाउनलोड करके इंस्टॉल नहीं कर सकता है। और प्ले स्टोर में तो आपने ऑटोमेटिकली लगा ही दिया। अब दिखाता मैं प्ले स्टोर में ये जो लगाए हम लोग अभी, इसको ये कैसे काम करता है। तो आ जाते हैं हम लोग होम स्क्रीन में। अब जाते हैं इसका प्ले स्टोर में कोई ऐप को इंस्टॉल करने की कोशिश करते हैं। मान के चलिए देख सकते हैं ये गेम ब्लॉक है, इसलिए रिस्ट्रिक्टिंग है डाउनलोड। कोई और भी चीज़ ट्राई करते हैं। ये तो शायद रेटेड से देखिए यहाँ पे दिया ना अप्रूवल रिक्वायर्ड। तो इसमें दो ऑप्शन मिलते हैं। पहला ask in message, ask in message करेगा तो आपके ये दूसरा फ़ोन जो पेरेंट कंट्रोल वाला ऐप है उसमें आपको मैसेज आएगा कि कुछ अप्रूव करना है। इसमें है कि आपका अगर वो पासवर्ड जानता है तो वो डायरेक्टली अप्रूव कर सकता है। तो पहले मैं आस्क इन मैसेज वाला करके दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पे नोटिफिकेशन आपको ओके दबाना है, अभी डाउनलोड नहीं लेगा, लेकिन आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको अप्रूव के लिए आ गया। तो यहाँ पे इसको ओके करके आप जैसे यहाँ पे अप्रूव कर दीजिएगा इसमें डाउनलोडिंग स्टार्ट हो जाएगा। स्टार्ट हो गया ना। तो इस तरह से आप उसके मोबाइल के हर पार्ट्स को कंट्रोल कर सकते हैं कि वो कब का यूज कर सकता है। उसका लोकेशन भी देख सकते हैं। मैं आपको अभी लोकेशन इसका दिखा देता हूँ। देख सकते हैं ये लोकेशन दिखा रहा है, तो आप उसका लोकेशन देख सकते हैं उसके, और जा भी सकते हैं यहाँ नेविगेट करके। बहुत सारे ऑप्शन है जो आप देख सकते हैं, सारे चीज़ कर सकते हैं। और उनका मोबाइल लगा सकते हैं, उसमें बेड टाइमिंग लगा सकते हैं, उसके फ़ोन को कंट्रोल कर सकते हैं ताकि उसका हैबिट बना रहे, कोई भी गलत आदत नहीं लगे उसको। तो आपको वीडियो को पूरा देखना है ताकि आपको सारी चीज़ों को बढ़िया से पता चले और आप अच्छे तरीके से सारे सेटिंग कर पाएँ। और आपको एक एक बार मैं फिर से कुछ देर के लिए थोड़ा सा टाइमिंग लेके बता देता हूँ। ये बेड टाइम हो गया आपका कि वो रात में कितना बजे से कितना बजे तक सोएगा उसके लिए। फिर यहाँ डेली टाइम हो गया कि एक दिन में वो कितना चलाएगा मोबाइल, ठीक है। तो ये डेली टाइम बेसिकली सही नहीं है क्योंकि आप मान के चलिए आप ये डेली टाइम लगा दीजिएगा और मोबाइल से पढ़ता है तो उसके लिए दिक्कत हो सकती है। तो उसके जगह पर आप क्या कीजिए, बेड टाइम लगाइए, वो सही चीज़ है। उसके बाद ऐप लिस्ट में आइए उसका, और हर एक ऐप जो ऐप से वो डिस्ट्रैक्ट होता है या जो ऐप उसको परेशान करता है उस ऐप में आप टाइमिंग डाल दीजिए कि वो इतना मिनट इतना घंटे यूज कर पाएगा, उसके बाद फिर अगले दिन। तो इस तरह से आप उसके सारे ऐप पे यहाँ से कंट्रोल लगा सकते हैं और उसको ऑनलाइन प्रोटेक्ट कर सकते हैं, उसको किसी तरह का गलत हैबिट लगने से बचा सकते हैं और उसको आप सेफ रख सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही, वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो गया उसके लिए सॉरी, बट इन्फॉर्मेटिव है। आप हर चीज़ को सीखिएगा, जानिएगा, तभी आप अप्लाई कर पाइएगा। उसके लिए थोड़ा वीडियो लंबा हो गया, तो वीडियो को देखिए, समझिए और फिर अप्लाई कीजिए। अपने बच्चों को सेफ रखिए इंटरनेट की दुनिया में, क्योंकि बहुत ज़्यादा गलत चीज़ें होते हैं, वो गलत संगत में भी आ जाते हैं, तो उन चीज़ों को आप इस चीज़ों से प्रोटेक्ट कर सकते हैं ताकि उनके पास कोई भी गलत हैबिट ना लगे। और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अब मैं इस वीडियो को एंड करता हूँ क्योंकि लगभग हमको लगता है उन्नीस बीस मिनट का वीडियो हो ही गया है। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपको और धन्यवाद।